Good morning children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम तीसरी कक्षा के विषय परिवेश अध्ययन की पुस्तक झरोखा का पाठ सत्रह है, Jivan ke rang mitti ke sang का पार्ट सेकंड करेंगे, जो कि शुरू है 135 पेज नंबर, अनाज सुरक्षित रखें कहाँ। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर समझाया गया है कि हम अपने घर में अनाज को किस तरह से सुरक्षित रख सकते हैं। रमेश स्कूल से घर वापस आया। वह अपना खिलौना सबसे पहले दादी को दिखाना चाहता था। दादी मिट्टी से बने किसी बड़े बर्तन में से गेहूं निकाल रही थी। रमेश ने पूछा, दादी आप क्या कर रही हैं? दादी ने कहा, मैं कुठले से गेहूं निकाल रही हूँ। रमेश ने पूछा, दादी ये कुठला क्या होता है? दादी ने बताया कि साल भर के खाने के लिए हमें जितने गेहूं की जरूरत होती है उसे कुठले में सुरक्षित रख देते हैं और जरूरत के अनुसार निकालते रहते हैं। तो यहाँ पर इन तस्वीरों को ध्यान से देखो बच्चों, यही है, इसी का नाम है कुठला। ये कुठला है, देखो इसकी थोड़ी सी अलग से शेप है, है ना, और ये भी। अब यहाँ क्वेश्चन दिए गए हैं, अब बताओ क्या तुम्हारे घर में भी साल भर के लिए अनाज रखा जाता है? है ना, सभी के घर में अनाज रखते हैं। यदि हाँ तो किन बर्तनों में? तो देखिए हम ड्रम में भी रखते हैं, बड़ी एक बड़ी झील होती है, झील में भी रखते हैं, और इसकी गेहूं रखने की टंकी भी आती है, गोल भी होती है, कोई गोल होती है, कोई चौरस होती है, है ना। अब यहाँ देखिए, महीने भर का आटा या अनाज किस बर्तन में रखा जाता है? तो महीने भर का अनाज या जो आटा है वो हम पीपे में रखते हैं, या फिर कोई स्टील का डब्बा भी हो सकता है, बड़े डब्बे में भी रख लेते हैं। अब देखिए आगे है हमारा पेज नंबर 136। दिए गए शब्दों में से सही शब्द चुनकर रिक्त स्थान भरो। देखिए बच्चों, यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, मटका, चाक, खिलौना, दिए। अब यहाँ खाली स्थान दे रखे हैं, इनमें से छांट कर, इन शब्दों में से छांट कर हमें यहाँ खाली स्थान में भरना है। तो बताइएगा, मैं आपसे ही पूछूंगी, बताइए क्या आएगा इसमें। कुम्हार मटका बनाने के लिए डैश का प्रयोग करता है। बताओ बच्चों, कुम्हार मटका बनाने के लिए किसका प्रयोग करता है? शाबाश बताओ। हम्म मटका बनाने के लिए चाक, है ना? तो हम यहाँ लिखेंगे चाक। दिवाली पर लोग डैश जलाते हैं। बताओ। तो बताओ बच्चों, यहाँ पर क्या आएगा? दिवाली पर लोग डैश जलाते हैं। क्या जलाते हैं? दिए। तो हम यहाँ पर लिखेंगे दिए। अब यह है डैश पानी को ठंडा रखता है। इनमें से बताओ, पानी किसमें ठंडा रहता है? मटके में। तो यहाँ क्या आएगा? मटका। अब है ठीक उत्तर पर टिक, यानी ये ठीक वाला निशान लगाओ। तो देखिए, मिट्टी के बर्तनों को सुखाने के बाद मज़बूत बनाया जाता है। क्या करके? मिट्टी के बर्तनों को सुखाते हैं, उसके बाद क्या करते हैं? मैंने इस पाठ में आपको समझाया भी था, है ना? बताइए, रंग कर, पकाकर, गीला करके या चमकाकर किस तरह से मज़बूत बनाया जाता है शाबाश बताओ। पकाकर, है ना? तो टिक किस पे लगाना है हमें बताओ, कौन सा ऑप्शन है? शाबाश, बोलो। ख वेरी गुड यहाँ हम ये टिक लगा देंगे। आगे ये बताइए, बहुत पहले अनाज रखने के लिए यह भी काम आता था। क्या काम आता था बताइए? टंकी, ड्रम, मिट्टी का कुठला या बाँस की टोकरी। बहुत समय पहले क्या करते थे? बताओ कौन सा आएगा? हाँ ग, मिट्टी का कुठला। देखो, टंकी और ड्रम जो है वो आजकल यूज़ किए जाते हैं, है ना, अनाज रखने के लिए। और मिट्टी का कुठला जो है वो काफ़ी पुराने समय में जो है ये यूज़ किया जाता था। तो हमारा ऑप्शन होगा ग, और इस पर हम टिक लगा देंगे। अब यहाँ पर ये वाला देखिए, बताइए, मिट्टी से बनने वाली चीज़ों पर गोल दायरा लगाओ। अब इनमें से बताओ बच्चों मुझे कि मिट्टी से बनने वाली कौन कौन सी चीज़ें हैं। दिए मिट्टी से बनते हैं क्या? गोल दायरा लगाना है हमें उन्हीं चीज़ों पर। दिए बनते हैं ना, तो हम इस पर गोल दायरा लगा देते हैं। और मोमबत्ती मिट्टी से बनती है क्या? नहीं। और ये नहीं। और ये बताओ शाबाश, ये बुक है बच्चों, है ना? ये बताओ, हाँ, मटका मिट्टी से बनता है, तो हम गोल दायरा लगा देते हैं। और ये बताओ, मिट्टी से बनती है? गुल्लक है ये, है ना? हाँ, गुल्लक भी मिट्टी से बनती है। और ये क्या है? ये पॉट है, गुलदस्ता, ये भी जो है गमला, ये भी बनता है किससे बताओ? मिट्टी से, गमला, है ना? अब आगे देखो, विकास को गुल्लक लेने के लिए कुम्हार तक पहुंचाओ।
अब सभी बच्चे ध्यान से देखिए, यहाँ पर ये है विकास और ये यहाँ पर है कुम्हार, घड़े बना रहा है चाक पर। तो इस विकास को कुम्हार तक पहुंचाना है। तो बच्चों, आप खुद दिमाग लगाओ अपना और मुझे बताओ कि यहाँ से हम कौन सा रास्ता लें कि विकास कुम्हार तक पहुंच जाए। बताओ शाबाश। हम्म बताओ, सोचो। हाँ शाबाश, बताओ। देखो, विकास अगर यहाँ से यहाँ इस तरह से जाएगा तो ये क्या रास्ता बंद हो गया ये तो, है ना? और बताओ, ये चला यहाँ से ऐसे चला और मान लो इस साइड से जाता है तो आगे जाकर भी रास्ता बंद हो गया। और बताओ शाबाश, कैसे चलेगा विकास? हम्म यहाँ से तो चलेगा और ऐसे। हम्म बताओ, अब विकास चला इस साइड से, यहाँ से ऐसे और ऐसे गया विकास, यहाँ से निकलकर ये पहुंच गया कुम्हार के पास, है ना? दिखाई दिया क्या बच्चों आपको? यहाँ से लेकर इस तरह से रास्ता पार करते करते और विकास जो है वो कुम्हार तक आसानी से पहुंच जाएगा। तो बच्चों, आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको और अलग से अच्छे अच्छे लेसन, उनके क्वेश्चन आंसर सब आपको समझाऊंगी। अगर आपने मेरे चैनल Online Study Hub को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और हर वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो बच्चों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।